एक लाख के इनामी बदमाश हिमांशु उर्फ भाऊ के नाम पर विदेश में बैठकर व्यापारियों से रंगदारी मांगने के दस हजार के इनामी आरोपी साहिल पर पुलिस ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। इसके लिए पुलिस ने इंटरपोल की मदद से साहिल का रेड कॉर्नर नोटिस भी जारी कराया है ताकि उसे जल्द विदेश से लाया जा सके। बता दें, वो रोहतक के मोस्ट वांटेड अपराधियों की सूची में शामिल है। उस पर दस हजार रुपए का इनाम घोषित किया गया है। साहिल इनामी गैंगस्टर रिटौली गांव के हिमांशु उर्फ भाऊ का साथी है। भाऊ के नाम से भारत में व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से वो रंगदारी मांगता है। गौरतलब है, सात मार्च दो हज़ार बाईस को रिटौली गांव निवासी ट्रांसपोर्टर हंसराज उर्फ हंसे की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। वो सुबह के समय अपनी निजी बस को दूबल धन के लिए लेकर निकला था। गांव के बाहर आते ही पीछे से एक बाइक पर आए तीन युवकों ने हंसराज पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी थी, जिसमें उसकी मौत हो गई। इस हत्याकांड में रिटौली निवासी साहिल और उसके साथियों का भी नाम आया था। पुलिस का कहना है कि वो हत्या हिमांशु और भाऊ के कहने पर की गई थी। Shivaji colony police station Rohtak में इस संबंध में केस भी दर्ज किया गया था। इस हत्याकांड में शामिल कई आरोपी पकड़े जा चुके हैं, जबकि साहिल फरार चल रहा है। रोहतक एसपी हिमांशु गर्ग ने बताया कि साहिल ने दिल्ली के एक फर्जी पते पर पासपोर्ट बनवाया और विदेश फरार हो गया। ये मामला संज्ञान में आने पर 17 अप्रैल 2023 को शिवाजी कॉलोनी पुलिस स्टेशन में भारतीय दंड संहिता की धारा 420, 468, 471, 120 बी और पासपोर्ट एक्ट की धारा तीन और 12 के तहत केस दर्ज किया गया। रोहतक पुलिस की कई टीमों ने 10 जून 2023 को इनामी गैंगस्टर हिमांशु भाऊ और उसके पांच साथियों के 36 ठिकानों पर एक साथ रेड की थी। कई घंटे तक चली इस रेड के दौरान 19 मोबाइल फोन, 6 सिम कार्ड, 14 बैंक पासबुक, तीन बैंक चेकबुक, नौ आधार कार्ड, पांच डायरी व अन्य सामान बरामद हुआ था।